नमस्कार, मैं हूं सृष्टि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल yogriti में। आज मैं आपके लिए शुरुआती योगा अभ्यास लेकर आई हूँ। बहुत ही सिंपल बट बहुत ही इफेक्टिव, हर कोई इसका अभ्यास कर सकेगा। तो चलिए अपने अभ्यास को शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लें, जिससे हर नए योगा आसन का वीडियो, pranayama, ध्यान का वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप बहुत कुछ नया सीख पाएँ योग अभ्यास में। बिल्कुल आराम से कंफर्टेबल होकर बैठ जाएं। दोनों हाथों को अपने जांघों पर टिका लें, हथेलियां ऊपर की ओर। पूरी तरह से अपने हाथों को रिलैक्स करते हुए आंखों को बंद कर लें और बस अपने सांसों की ओर ध्यान केंद्रित करते हुए मन को शांत करने की कोशिश करें। पूरा ध्यान सांसों की ओर। धीमी गति से हम सांस अंदर लेंगे और फिर बाहर छोड़ेंगे। हम अभ्यास की शुरुआत ध्यान देकर करते हैं, जिससे हम पूरे तरह से अपने योगा आसन अभ्यास में भी बिल्कुल फोकस्ड रहें। तो बिल्कुल नेचुरली सांस लेते हुए, सांसों पे ध्यान रखते हुए, भावों को बिल्कुल भी ना सिकोड़े, बस नेचुरली सांस लेते रहें। 1 मिनट और। और अब धीरे से अपने आंखों को खोल लें। बद्धकोणासना से शुरू करते हैं। दोनों पैरों को जोड़ लें, तलवों को जोड़ते हुए घुटनों को बाहर की ओर गिरने दें और बस हल्का हल्का अपने पैरों को मूव करें। तितली आसन, बटरफ्लाई, बहुत ही बेहतरीन आसन है आपके हिप के मोबिलिटी के लिए। अगर आपको कहीं भी लगता है कि आपके लिए ज़मीन पे बैठकर तितली का अभ्यास करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है तो आप कुशन पे भी बैठ सकते हैं। ज़मीन पे कुशन रख के उसके ऊपर बैठें, उससे पीठ पे थोड़ी और लंबाई आती है और आपको इस आसन में बहुत ज़्यादा और कंफर्टेबल फील होगा। तो बस थोड़ी देर और हम बद्धकोणासना में बने रहेंगे। बिल्कुल नेचुरली सांस लेते रहें, सांसों को नहीं रोकना है।
इस वीडियो में सिर्फ आसनाओं का अभ्यास करेंगे। वीडियो को समाप्त करने के बाद अगर आपके पास समय हो तो pranayama का अभ्यास भी ज़रूर करें। वीडियो के अंत में मैं उसका लिंक भी आपको शेयर कर दूंगी। तो बस फिलहाल इस बद्धकोणासना में बने रहें। बस 5 गिनती और। 1, 2, 3, 4 और 5। ब्यूटीफुल। धीरे से रिलीज करके दोनों पैरों को फिर से कंफर्टेबली ले आए। सुखासन में एक साइड स्ट्रेच लेते हैं। दोनों हाथों को साइड में रख लें। सांस लेते हुए पूरी तरह से अपने बॉडी में एक लेंथ लाएं और सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने दाएं हाथ को उठाते हुए बाईं ओर ले जाएं। बस यहाँ पे बने रहना है। नेचुरली सांस लेते रहें। छाती को नीचे की ओर ना गिराएं, छाती को खोल के रखना है। ब्रीथ, सांस लेते रहें। 1, 2, 3। ध्यान रहे हम अपने नीचे वाले हाथ पे अपने शरीर का भार नहीं डालते हैं, बस उसे सपोर्ट के लिए यूज करते हैं। 4 और 5। धीरे से दायां हाथ नीचे, फिर से एक सांस अंदर भरें। सांस छोड़ते हुए बायां हाथ दाईं ओर जाएगा। सेम स्ट्रेच दूसरी ओर। 1, 2, 3, 4 और 5। धीरे से रिलीज कर लें। और अब हम व्याघ्र श्वास का अभ्यास करेंगे, बितिल आसन और मर्जरी आसन। दोनों घुटनों को ज़मीन पे ले आएं, हथेलियों को अच्छे से ज़मीन पे प्लेस कर लें, उंगलियों को फैला के रखना है जिससे आपका ग्रिप अच्छी तरह से बने रहे। यहाँ ध्यान रहे जितना हो सके अपने बॉडी को पुश करके थोड़ी देर हम यहाँ पे बने रहेंगे, टेबल टॉप पोस्चर में बने रहेंगे। बस 5 गिनती तक। 1, सांस नेचुरली लेते रहें, ध्यान रहे कमर को झुकाना नहीं है, हल्का होल्ड करके रखना है। 2, 3, 4 और 5। धीरे से सांस लेते हुए अपने पेट को रिलीज करें और सामने की ओर देखें। बहुत ऊपर की ओर देखने की कोशिश ना करें, गर्दन पे कोई प्रेशर नहीं बनना चाहिए। सांस छोड़ते हुए पेट को सिकोड़ते हुए पीठ को ऊपर की ओर धकेलें और अपने ठुड्डी को छाती के पास। सांस लेते हुए पेट रिलैक्स, सामने की ओर देखेंगे। सांस छोड़ते हुए पेट को सिकोड़ते हुए पीठ ऊपर।
अपनी गति से करते रहें। सांस लेते हुए बितिलासन, सांस छोड़ते हुए मर्जरी आसन। कोई हड़बड़ी नहीं, बिल्कुल आराम से धीरे धीरे आप करेंगे तो आपको पूरे तरह से अपने स्पाइन में मोबिलिटी फील होगा। ब्रीथ। और अब धीरे से फिर से टेबल टॉप में आते हुए अपने दोनों हाथों को धीरे धीरे आगे बढ़ाएं, आराम से। कंफर्टेबल लगे तो अपने सिर को ज़मीन पे रख लें। अगर ये थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा हो तो आप अपने बाहों पे भी रह सकते हैं कुछ इस तरह से, लेकिन अगर कंफर्टेबल हो तो पूरी तरह से अपने हाथों को सीधा रखते हुए फैलाने की कोशिश करें। ब्रीथ। यहाँ पे भी अपने बेली को हल्का इंगेज करके रखना है। सांस बिल्कुल नेचुरली लेते रहना है, सांसों को बिल्कुल भी ना रोकें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। धीरे से अपनी छाती को फिर से उठाएं और खुद को अधोमुख श्वानासना डाउनवर्ड फेसिंग डॉग के लिए तैयार करें। टेबल टॉप से हम थोड़ा सा अपने हाथों को आगे बढ़ाएंगे कुछ इतना। दोनों पैरों की उंगलियों को कर्ल कर लेंगे और अपने हाथों पे और पैरों पे प्रेशर डालते हुए धीरे से घुटने को उठाते हुए अपने पीठ को बिल्कुल सीधा कर लें, कमर को ऊपर की ओर। अगर आपका एड़ी अच्छे से ज़मीन पे टिक पा रहा है कुछ इस तरह तो उसे अच्छे से टिका लें। अगर लग रहा है कि ये टू मच है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपने घुटनों को हल्का बेंड करके रखें। ध्यान रहे छाती को आगे नहीं रखना है। कमर को पीछे की ओर पुश करते हुए पीठ में लंबाई लाएं। धीरे धीरे आप चाहें तो एक पैर को बेंड भी कर सकते हैं, फिर दूसरे पैर को बेंड करें, पहले पैर को सीधा रखते हुए धीरे धीरे हल्का हल्का अपने हैमस्ट्रिंग्स को, अपने पैर के पीछे वाले हिस्से को हम स्ट्रेच कर रहे हैं। ब्रीथ। कंफर्टेबल हो तो अधोमुख शवासना में बिल्कुल स्थिर बने रहें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। आराम से धीरे धीरे घुटनों को नीचे ले आए। दोनों पैरों की उंगली को जोड़ते हुए, घुटनों को बाहर की ओर फैलाते हुए, अपने छाती को ज़मीन की ओर लाते हुए हाथ को आगे फैलाएं। Child pose, breathe. दोनों आंखों को बंद रखते हुए आप आराम से अपने सिर को मैट पे टिका सकते हैं। अगर लग रहा हो कि ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है, सिर ज़मीन पे ना आ रहा हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप फिर इस तरह से बाहों पे बने रहें और अपने सिर को ज़मीन से ज़बरदस्ती टच कराने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। जो आपको कंफर्टेबल लगे उस वेरिएशन को चूज़ करें। ब्रीथ। 1, 2, 3, 4 और 5। रिलीज। धीरे धीरे अपने हाथों को अंदर लाते हुए आराम से उठ जाएं। दोनों पैरों को जोड़ लें इस बार और एक different variation of child pose लेंगे। बिल्कुल इसी तरह से पैर को जोड़ते हुए धीरे धीरे आप अपने पीठ में लंबाई रखते हुए छाती को अपने जांघों पे टिका लें। दोनों हाथों को पीछे रखना है। कंफर्टेबल लगे तो यहीं बने रहें। खुद को थोड़ा सा और फ्लेक्सिबल महसूस कर रहे हो तो पूरी तरह से अपने सिर को ज़मीन पे भी ला सकते हैं, जो आपको ज़्यादा बेहतर लगे। फोर्स कुछ नहीं करना है। 1, 2, 3, 4 और 5। धीरे से छाती को उठा लें। रिलीज। अब कुछ आसन का अभ्यास करेंगे मैट पे खड़े होके। आराम से आप अपने मैट पे खड़े हो जाएं, बिल्कुल सेंटर में। दोनों पैरों को जोड़ लें। दोनों हाथों को कमर में रखते हुए फिर धीरे धीरे अपने पैर को फैला लें, लगभग 3 से 4 फीट की दूरी पे। बैलेंस बनाए रखें, ऑब्जर्व करें कैसा आपको फील हो रहा है यहाँ पे। अब हम वीरभद्र आसना बी का अभ्यास करेंगे। दाएं पैर को खोल दें इस तरह से कि दाएं पैर की अंगुलियां बाहर की ओर खुल जाएं। दोनों पैरों को बिल्कुल सीधा रखना है, बैलेंस बनाए रखना है और एक बार आप कंफर्टेबल हो तो धीरे धीरे दाएं पैर को मोड़ना शुरू करें। दायां घुटना और एड़ी लगभग एक लाइन में आ जाएगा, बहुत आगे पुश नहीं करना है, इन्हें एक लाइन में रखना है। कंफर्टेबल लगे तो दोनों हाथों को भी अपने कंधों के बराबरी पे ले आए। ध्यान रहे अपने कलाइयों को भी एक्टिवली इंगेज करना है, इस तरह से लूज नहीं छोड़ना है। पूरी तरह से उंगलियों को फैलाते हुए बिल्कुल एक्टिव एनर्जी को महसूस करें और दाएं हाथ की ओर देखते रहें। 1, 2, बहुत बेहतरीन आसना है आपके पूरे पैरों के मजबूती के लिए, आपके हाथों के मजबूती के लिए। 3, 4, 5, 6, 7 और 8। अब पार्श्वकोणासना, बिल्कुल पैर को इसी तरह से बनाए रखना है, नो चेंज। धीरे से दाएं हाथ को दाएं पैर पर टिका लें, इस तरह से जांघ पे टिका लें और अपने बाएं हाथ को ऊपर की ओर ले जाएं। कंफर्टेबल लगे तो हल्का सा स्ट्रेच करते हुए दाएं ओर ले जाएं इस तरह से। यहाँ पे भी कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं लगाना है, जितना हो सके अपने शरीर का भार अपने पैरों की मजबूती से रखें। हाथों के सहारे अपने बॉडी को डंप बिल्कुल भी ना करें। एक लेंथ बनाए रखना है और बस 8 गिनती तक। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। धीरे से आराम से उठ जाएं। दोनों पैरों को फिर से एक दूसरे से पैरेलल कर लें। दोनों तलवा आपका एक दूसरे से पैरेलल है। ब्रीथ। सेम अभ्यास हम दूसरी ओर भी करेंगे। इस बार बाएं पैर की उंगलियों को बाएं ओर खोल लें। बाएं पैर को धीरे धीरे मोड़ते हुए घुटना और एड़ी एक लाइन में ले आएं और दोनों हाथ को उठा लें। इस बार बाएं ओर हम देखेंगे। फिर से ध्यान रहे पूरे हाथ को, पैर को एक्टिव एंगेज करना है। यह आसन आपके पूरे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद है। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। बायां हाथ बाएं जांघ पे, दाएं हाथ को ऊपर उठाते हुए साइड की ओर ले जाएं। पार्श्वकोणासना। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। आराम से धीरे से उठ के फिर से अपने पीठ को सीधा कर लें। अब हम वाइड लेग फॉरवर्ड फोल्ड लेंगे, मतलब हम अपने पैरों को इसी तरह से बनाते हुए सामने की ओर फोल्ड करेंगे अपने शरीर को। एक बार अपने पूरे शरीर में एक लंबाई लाएं और धीरे धीरे फिर अपने कमर से झुकते हुए अपने सिर को नीचे की ओर ले जाएं। कंफर्टेबल हो तो दोनों हाथों को इस तरह से ज़मीन पर टिका लें। ब्रीथ। सांस लेते हुए पीठ में लंबाई लाएं, सांस छोड़ते हुए कमर से हल्का नीचे झुकने की कोशिश करें। जितना आपको कंफर्टेबल लगे सिर्फ उतना ही करना है, कुछ फोर्स नहीं करना है। ब्रीथ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। धीरे से फिर से अपने शरीर को उठा लें। दोनों हाथ को कमर पे लाते हुए पीठ बिल्कुल सीधी और अपने दोनों पैरों को आराम से जोड़ लें। और अब हम अपने हिप्स की मोबिलिटी पे फोकस करेंगे। हम यहाँ पे दीवार का सहारा ले सकते हैं। ध्यान रहे हमें सिर्फ दो उंगली को अपने दीवार पे प्लेस करना है, बस सहारा लेने के लिए। उस पर अपने बॉडी को लीन नहीं करना है, अपने शरीर का भार अपने दीवार पे नहीं डालना है। तो सिर्फ पहली उंगली और अंगूठे को इस तरह से आप अपने दीवार पे प्लेस करें, जिससे आपको थोड़ा सपोर्ट मिले। और यहाँ पे हम अपने पैर को हल्का रोटेट करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। मैं बिना दीवार के सहारे के कर रही हूँ, अगर आपको कंफर्टेबल हो तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छे से दिख पाए, इसलिए मैं आपको और फेस करते हुए आसन का अभ्यास करती हूँ। धीरे धीरे शरीर का भार अपने बाएं पैर पर डालते हुए दाएं पैर को हम ऊपर उठाएंगे और फिर साइड ले जाते हुए धीरे से फिर नीचे ले आएंगे। 1, कंटिन्यू, 2, 3, 4, आराम से धीरे धीरे करना है, हड़बड़ाना नहीं है। 5, 6, 7 और 8। सहारा लेने से बिल्कुल भी ना हिचकिचाएं, तो अगर आपका बैलेंस ऑफ हो रहा हो तो प्लीज़ दीवार का सहारा ज़रूर लें। सेम हम दूसरी ओर करेंगे। इस बार अपने दाएं पैर पे अपनी बॉडी को बैलेंस करेंगे, बायां पैर ऊपर उठाएंगे, साइड ले जाते हुए फिर से नीचे ले आएंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। गुड। वृक्षासन का अभ्यास करेंगे। फिर से पहले बाएं पैर पे खुद को बैलेंस करेंगे। आप दीवार का सहारा लेने से बिल्कुल भी ना हिचकिचाएं। इस आसन में भी दीवार का सहारा लें। इमेजिन करें जैसे दीवार मेरे साइड में हो, मैं इस तरह से अपनी दीवार को पकड़ूंगी। अब कंफर्टेबल हो तो बिना दीवार के सहारे के अपने दोनों हाथ को कमर पे रखे रहें। धीरे धीरे अपने शरीर का भार अपने बाएं पैर पे डालना शुरू करें और दाएं तलवे को बाएं पैर पे रखेंगे, घुटने के नीचे या फिर घुटने के ऊपर जांघ पे, जो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल लगे। बस ध्यान रहे घुटने पे नहीं, घुटने पे कोई प्रेशर नहीं बनाना है।
बिल्कुल आराम से अपने शरीर का बैलेंस बनाए रखें, सांस लेते रहें। किसी भी एक स्थिर चीज़ को देखेंगे तो आपका बैलेंस ज़्यादा अच्छा बनेगा। कंफर्टेबल हो तो दोनों हाथों को जोड़ते हुए छाती के पास ले आएँ और कंफर्टेबल हो तो ऊपर भी ले जा सकते हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। धीरे धीरे आराम से पहले हाथ नीचे लाएं और फिर पैर को रिलीज़ करें। अगर थोड़ा बैलेंस बिगड़ता हो, थोड़ा वॉबली हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, होता है। अभ्यास करते करते स्टेबिलिटी आती जाएगी। सेम हम दूसरी ओर करेंगे। इस बार दाएं पैर पे खुद को बैलेंस करें। धीरे धीरे बाएं पैर को घुटने के नीचे या फिर घुटने के ऊपर अपने जांघ पे टिका लें। ध्यान रहे, फिर से याद दिलाना चाहूँगी, हम घुटने पे अपने पैर को कभी नहीं प्लेस करेंगे। जोड़ों पे जोर एक्स्ट्रा नहीं डालना है कभी भी। दोनों हाथ को कमर पे, छाती पे या ऊपर, जो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल लगे, बस अपने बैलेंस को बनाए रखें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। धीरे धीरे हाथ को पहले छाती के पास लाएं, बैलेंस बनाए रखें, फिर अपने बाएं पैर को भी नीचे ले आएं। हम अपने लोअर बॉडी पे काफ़ी फोकस कर चुके हैं, अब हम अपने अपर बॉडी पे थोड़ा फोकस करेंगे। दोनों हाथों को अपने साइड में रख लें कुछ इस तरह से। सांस लेते हुए हम अपने हाथ को ऊपर ले जाएंगे, सांस छोड़ते हुए नीचे ले आएंगे छाती के पास। बस अपने शोल्डर को हम थोड़ा मोबिलिटी देंगे। कंटिन्यू। 2, 3, 4 और 5। रिलीज। दोनों हाथ को अब अपने कंधों के बराबरी पे ले आए, हथेलियां नीचे की ओर रहेंगी। उंगली को अच्छे से फैलाए रखना है, ध्यान रहे कलाई को इस तरह से मोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, पूरा हाथ एक्टिव रहेगा आपका। यहाँ पे धीरे धीरे हम छोटा छोटा सर्कल क्रिएट करेंगे। 1, 8 गिनती तक आप ये कंटिन्यू करते रहें। 2, 3, ये आपके कंधों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। 4, बहुत ज़्यादा मजबूती देगा। अगर आप थकते हैं तो बीच में ब्रेक भी ले सकते हैं। 4, 5, 6, 7, 8। विपरीत दिशा में 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, रिलीज और धीरे से हाथ नीचे ले आए। आपको ऑलरेडी शोल्डर में काफ़ी अच्छा सा एक्सरसाइज सा फील हो रहा होगा। तो बस अब यहाँ से हम मालासना का अभ्यास करेंगे। ध्यान रहे, मालासना में कभी-कभी एड़ी ऊपर की ओर आ जाता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभ्यास करते रहें, धीरे धीरे कंप्लीटली आप आराम से अपने पैरों पे मालासना में आ पाएंगे। मैं साइड से एक बार दिखा देती हूँ। दोनों पैरों को बिल्कुल अपने कमर के बराबरी पे रखना है, उंगलियों को बाहर की ओर रखना है, एड़ी अंदर की ओर, हल्का 45 डिग्री एंगल पे आपका पैर रहेगा। धीरे धीरे कंफर्टेबल लगे तो आप आराम से मालासना में आ जाएं। अगर थोड़ा सा चैलेंजिंग लगता हो तो धीरे धीरे अपने पैर को मोड़ना स्टार्ट करें। इस तरह से सहारा लें, धीरे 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 अपने दोनों हाथ को पहले ज़मीन पे ले आएं और आराम से आप कमर को धीरे से नीचे लाते हुए मालासना में आ जाएं, कुछ इस तरह से। अगर ये डिफ़िकल्ट लगता हो तो अपने एड़ी पे इस तरह से बने रहें और अपने दोनों हाथ का सहारा लें, या फिर कंफर्टेबल लगे तो दीवार का भी सहारा ले सकते हैं। अपना वेरिएशन चूज़ करें। आराम से मालासना में बने रहना है। मालासना में अपने कमर को बिल्कुल इस तरह से गिराना नहीं है या फिर अपने पीठ को बिल्कुल कर्व नहीं करना है। एक लेंथ अपने स्पाइन में लाना है। बॉडी बिल्कुल एक्टिवली इंगेज, सामने की ओर देखते रहें, दोनों हथेलियों को जोड़ते हुए। 1, 2। ये आसन बहुत ही बढ़िया है आपके पूरे हिप के लिए, जिन्हें बैठने की शिकायत होती है कि मैं नीचे बैठ नहीं पाती हूँ, कभी कोई पूजा होता है तो मैं नीचे बैठती हूँ तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है, पैर बिल्कुल सो सा जाता है, कमर दर्द देने लगता है, तो उन्हें इसका अभ्यास रोज़ करना चाहिए, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। 5, 6, 7 और 8। धीरे धीरे आराम से अपने मैट पे बैठ जाएं और अपने पैर को सामने की ओर ले आएं, कुछ इस तरह से। हम हल्का सा अपने पैर की उंगलियों पे ध्यान देंगे। धीरे से अपने दोनों पैर को उंगलियों को स्ट्रेच करते हुए सामने की ओर पॉइंट आउट करें, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। बस यहाँ पे हम सांस लेते रहेंगे। योग का सबसे बेहतरीन एस्पेक्ट ये होता है कि ये सबके लिए है। हर तरह के आसन का एक वेरिएशन होता है जिसको हर तरह के लोग कर सकते हैं। तो कभी भी अगर आपको ऐसा लगे कि मैं ये आसन नहीं भी कर पा रही हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसका ईज़ियर वेरिएशन करिए। धीरे धीरे अभ्यास करते करते फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ सब आते रहेगी। इसलिए कभी भी हमें आसन से हिचकिचाना नहीं है। अब अंगुलियों को अपनी ओर प्रेस करें इस तरह से, आपको एक अच्छा स्ट्रेच आपके पैर के पीछे फील होगा। बस यहाँ पे बने रहना है 5 गिनती तक। 5, 4, 3, 2 और 1। Release, relax. दोनों पैरों को जोड़ लें। उपविष्ट कोणासना में हम जाएंगे, वाइड लेग फोल्ड। धीरे से पहले अपने दाएं पैर को बाहर की ओर फैलाएं और फिर बाएं पैर को। कंफर्टेबली जितना हो सके उतना ही फैलाना है, कुछ फोर्स नहीं करना है। दोनों हाथ के सहारे इस तरह से अपनी पीठ को लंबाई देने की कोशिश करें। कंफर्टेबल हो तो बस यहीं बने रहें, एक्स्ट्रा चैलेंज या एक्स्ट्रा पुश करने की कोई ज़रूरत नहीं है। खुद को लग रहा हो कि आपकी बॉडी में और फ्लेक्सिबिलिटी है, आप थोड़ा और चैलेंज कर सकते हैं, तो दोनों हाथ को सामने ले आएँ। पीठ में लंबाई लाते हुए धीरे धीरे अपने कमर से झुकना स्टार्ट करें, जितना आपको कंफर्टेबल लगे उतना ही। अगर आपका बाह अच्छे से ज़मीन पे टिक पा रहा हो तो उसे अच्छे से ज़मीन पे टिका लें, नो प्रॉब्लम एट ऑल, लेकिन फोर्स नहीं करना है, ज़बरदस्ती कुछ नहीं होना चाहिए। पीठ पे जितना हो सके लंबाई बनाए रखना है। अगर आप चाहें तो अपने दोनों पैर के अंगूठों को भी पकड़ सकते हैं इस तरह से। बस सांस लेते रहें। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। धीरे से रिलीज करें, पीठ को सीधा रखें, दोनों पैरों को फिर से जोड़ लें। एक आसन का अभ्यास करेंगे और उसके बाद शवासन में जाएंगे। दोनों पैरों को इस तरह से अच्छे से ज़मीन पे प्लेस कर लें, घुटना मुड़े रहेगा, घुटना ऊपर की ओर। दोनों हाथों को अपने मैट पे प्लेस करें। यहाँ पे हम चतुष्पाद आसन का अभ्यास करेंगे, रिवर्स टेबल टॉप। उंगलियों को अच्छे से फैलाए रखना है जिससे आपका बॉडी का बैलेंस बने रहे, उंगली आपके पैर की ओर रहेगी। धीरे धीरे अपने पैरों पे और अपने हाथों पे हल्का प्रेशर डालते हुए अपने कमर को ऊपर की ओर उठा लें इस तरह से। चाहे तो आप अपने गर्दन को रिलीज़ कर सकते हैं, बहुतों के लिए थोड़ा अनकंफर्टेबल हो जाता है तो वो इस तरह से सामने की ओर देख सकते हैं। चतुष्पादासनम बहुत ही बेहतरीन आसना है आपकी बॉडी स्ट्रेंथ के लिए। बस 5 गिनती तक। 1, 2, 3, 4 और 5। रिलीज। घुटना बिल्कुल इसी तरह से बना रहेगा, कमर नीचे आ जाएगा। आराम से आप अपने मैट पे शवासन में आ जाएं। घुटनों को मोड़े रखें। चाहे तो शवासन में आने के पहले एक बार पवन मुक्त आसन भी आ सकते हैं। तो दोनों पैरों को मोड़ते हुए घुटनों को अपने छाती के पास ले आए और अपने दोनों हाथों से अपने घुटने को पकड़ लें इस तरह से।
ब्रीथ। कंफर्टेबल लगे तो आप सिर को उठाते हुए घुटने के पास भी ला सकते हैं। जो आपको ज़्यादा कंफर्टेबल लगे, कुछ फोर्स नहीं करना है। कोई वेरिएशन बेहतरीन या फिर ख़राब नहीं होता है। जो आपको इस शरीर को सूट करे, जो आपको कंफर्टेबल फील करवाए, जो आपके शरीर को लाभ दे, हमें सिर्फ वो करना है। तो किसी को देखा देखी ज़बरदस्ती अपने बॉडी में एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है। और फिर धीरे से पवन मुक्त आसन से बाहर आए, रिलीज, और दोनों पैरों को फैला दें। दोनों हाथ शरीर के बगल में रहेगा, हथेली ऊपर की ओर। आंखों को बंद कर लें, पूरे शरीर को बिल्कुल रिलैक्स होने दें। शवासन में अपने बॉडी को बिल्कुल काम डाउन, कूल डाउन होने दें। शवासन को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। यहाँ पे भाव को बिल्कुल भी ना सिकोड़ें, भाव को बिल्कुल रिलैक्स रखें। चेहरे पे, शरीर में कोई टेंशन नहीं। चाहे तो आप अपने शरीर को हल्का एडजस्ट कर सकते हैं, जिससे आप बिल्कुल कंफर्टेबल पोस्चर में आ जाएं, आपका सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल पोस्चर। और बस हम 2 मिनट तक यहाँ पे अपने सांसों को ऑब्जर्व करेंगे। ध्यान रहे हर काम जो आपका बचा हुआ है वो 10 मिनट ध्यान रहे, अपने मन को बिल्कुल सांस पे केंद्रित करके रखें। 5 मिनट के बाद हमारा अभ्यास खत्म हो जाएगा। उसके बाद आप अपने डेली वर्क में, डेली काम में आप अपने लग सकते हैं। फिलहाल पूरी तरह से अपने सांस पे ध्यान दें, मन को बिल्कुल एकाग्र करें। यहाँ पे हम एक बार आकारा, उकारा और फिर मकार का उच्चारण करेंगे। तो बिल्कुल नेचुरली सांस लेते रहें। सबसे पहले अ चैंटिंग करेंगे। एक सांस अंदर भरें, आ।
बॉडी बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल नेचुरली सांस लेते रहें और ऊ चैंट के लिए खुद को प्रिपेयर करें। ओकारा का चैंट आपको छाती के पास महसूस होगा, उसे महसूस करने की कोशिश करें। एक सांस अंदर, ओ। बिल्कुल नेचुरली सांस लेते रहें। खुद को म चैंटिंग के लिए तैयार करें। मकारा का वाइब्रेशन आपको गर्दन के ऊपर महसूस होगा, भावों के बीच में, पूरे सिर पे अपने वाइब्रेशन को हल्का महसूस करने की कोशिश करें। एक सांस अंदर भरेंगे। मन बिल्कुल शांत। धीरे से अपने दोनों पैरों को जोड़ लें, सिर को ऊपर ले जाते हुए अपने शरीर को एक लंबी स्ट्रेच दें, पैरों की उंगलियों से हाथों की उंगलियों तक, और फिर धीरे से घुटनों को मोड़ते हुए किसी एक ओर मुड़ जाएं। शरीर को उठाते हुए आराम से फिर से सुखासन में आ जाएं और दोनों हाथों को अपने छाती के पास ले आएं नमस्कार मुद्रा में। हथेलियों को एक दूसरे में मलना शुरू करें और फिर हथेलियों को अपने चेहरे पे रखते हुए अपने चेहरे पे गर्माहट को महसूस करें। धीरे से अपने हाथों को रिलीज करते हुए आंख खोलते हुए हथेली की ओर देखें। धन्यवाद। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अभ्यास करते रहना है, अभ्यास से जुड़े रहना है। मेरे चैनल पे कई तरह के वीडियोज़ हैं हर लेवल पे, जिनका अभ्यास हर कोई कर सकेगा, तो आप अभ्यास से जुड़े रहें। अगर आपको pranayama का अभ्यास करना है तो pranayama के अभ्यास का लिंक नीचे दे रखा है, ज़रूर जाएं। मेरे चैनल पे ध्यान के भी कई सारे वीडियोस रिलीज़ होते रहते हैं, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप ज़रूर ध्यान का अभ्यास करें। हर दिन सुबह उठने के बाद 5 मिनट या 10 मिनट का ध्यान आपका मन बहुत शांत कर सकता है।
तो मैं उम्मीद करती हूँ हम अगले सेशन में फिर से मिलेंगे, कल फिर से मिलेंगे नए अभ्यास के साथ। धन्यवाद।